हेलो एवरीवन, चलिए आज हम करेंगे क्लास फर्स्ट की मैथ्स की वर्कशीट नंबर 22 और इसमें हमें करना है chapter 7 measurement. Question number 1, colour the thing that is. अब आपको कुछ शब्द दे रखे हैं, उनके हिसाब से चित्र में रंग भरना है। जैसे पहला देखिए, इसमें शब्द दिया गया है लॉन्गर, तो आपको इन दोनों में से जो भी चाबी लंबी है उसमें कलर करना है। तो देखिए हमने जो लंबी चाबी है उसमें कलर कर दिया है। अब नीचे वाली फिगर में देखिए थिकर यानी मोटी, तो इन दोनों रस्सियों में से जो रस्सी मोटी है उसमें रंग भर देते हैं। ये देखिए हमने मोटी वाली रस्सी में रंग भर दिया है। अब इनमें देखिए इन फलों में जो भारी है फल उसमें रंग भरना है, तो ये हमने भारी वाले फल में रंग भर दिया है। इन दोनों घरों में देखिए जो हायर यानी ऊंचा है उसमें रंग भरना है, तो हमने ऊंचे वाले घर में रंग भर दिया है। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, मैच द फॉलोइंग। अब आपको सही मिलान करना है। जैसे पहले में देखिए जो भी शॉर्टेस्ट छोटी नाव है उसको हमने ऐसे मिला दिया है और लॉन्गेस्ट लंबी नाव सबसे है उसको हमने मिला दिया। अब नीचे वाले में देखिए हैवीएस्ट सबसे भारी जो है ये मिला दिया हमने इसको, और सबसे हल्के को हमने ऐसे मिला दिया। अब टॉलेस्ट यानी सबसे लंबा ये मिला दिया हमने सबसे लंबा, और शॉर्टेस्ट सबसे छोटे को हमने ऐसे मिला दिया। थिनेस्ट सबसे पतला जो है ये मिला दिया हमने, और थिकेस्ट सबसे मोटा जो है मिला दिया हमने ऐसे। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, circle the thing that is lighter. यहाँ पर आपको दो दो के चित्र दे रखे हैं, आपको उन दोनों में से जो भी हल्का है उस पर गोला लगाना है। तो देखिए बच्चों हमने उन सभी चीज़ों पर गोला बना दिया है जो कि हल्की हैं। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, use your hand span and measure the length of the following objects. अब आपको नीचे जो कुछ चीज़ों के चित्र दे रखे हैं उनको अपने हाथ की हथेली की जो लंबाई है उससे नापना है। जैसे पहला देखिए, my table is 6 hand span long, यानी मेरी टेबल 6 बालिश्त लंबी है। मैंने जब अपनी पिलो तकिया को नापा तो वह 3 बालिश्त लंबी निकली, तो मैंने लिख दिया my pillow is 3 hand span long. और ऐसे ही जब मैंने अपना ट्रंक बक्सा नापा तो वह 5 हैंड स्पैन लंबा निकला। पेंसिल को जब नापा तो वह 1 हैंड स्पैन लॉन्ग निकली, तो मैंने भर दिया my pencil is 1 hand span long.
इसका सेकंड पार्ट देखिए, using your footsteps find the length of the following. अब आपको अपने पैरों की जो है लंबाई, तलवे की लंबाई, उससे आपको इन चीज़ों को नापना है। तो देखिए पहला दरवाज़ा जो मैंने नापा तो वो निकला 5 फुटस्टेप्स लॉन्ग। तो मैं लिखता हूँ the width of the door is 5 feet. अब आपको अपने कमरे की दीवार को नापना है, तो मेरे कमरे की दीवार निकली 16 फीट। तो मैं लिखता हूँ the width of the wall is 16 feet. अब आप अपने पलंग को नापेंगे, तो मेरा पलंग निकला 8 फीट का, तो मैंने भर दिया the length of the bed is 8 feet. Question number 5 में आपको क्या करना है, अपने घर में कोई भी चटाई या चादर लेनी है और उसको अपनी पेंसिल से नाप करके देखना है कि कितनी लंबाई है। जब मैंने अपनी घर की चटाई को नापा तो मेरी चटाई निकली 14 पेंसिल लॉन्ग। तो मैं लिखता हूँ mat bedsheet is 14 pencils long. और जब मैंने उसको अपने फुट से नापा तो वह उतना ही निकला, तो मेरा आंसर सेम आया। तो मैं लिखता हूँ द आंसर is same. तो बच्चों यहाँ पर हमारी वर्कशीट जो है कंप्लीट होती है। और भी सब्जेक्ट की वर्कशीट्स के आंसर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.